तो हे एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइज अब हम लोग चेक करते हैं कि मंडे से MARKET कैसे परफॉर्म कर सकता है, ठीक है। सो ये जो वीक था वो बहुत ज़्यादा यूनिक था, आप लोग इस चीज़ को समझो, क्योंकि अभी तक 2022 जो जून का था उसके बाद इतनी बड़ी गिरावट जो है, 4% के अराउंड गिरावट जो है वो हमको आज देखने को मिली है। पिछले 2 साल का सबसे बड़ा गिरावट है MARKET के अंदर, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों को फोकस किस चीज़ पे करना है कि यार आपको ये चीज़ समझनी है कि हम यहाँ पे शॉर्ट जाएं, लॉन्ग जाएं, ये सब चीज़ें हटाने से पहले आपको ये फोकस करना है कि आप लोग रिस्क मैनेज कैसे करोगे, ठीक है। ये मैं कलर चेंज कर दे रहा हूँ, ओके। रिस्क को मैनेज कैसे करोगे ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, लेकिन इसको भी समझने से पहले आपको कहाँ पे Trade नहीं करना है उस पे फोकस करना पड़ेगा। तो हम सबसे पहले निफ्टी देखेंगे और मैं अभी सेंसेक्स का बताऊंगा, क्योंकि कुछ रूल चेंज हो चुके हैं रिगार्डिंग आपके ऑप्शन Trading का। तो मिड कैप निफ्टी के कुछ लॉट्स बढ़ने वाले हैं, बैंक निफ्टी के लॉट्स बढ़ने वाले हैं। पहले गवर्नमेंट ने कम किया था, अब इन लोग वापस से बढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग मेन इन्हीं चीज़ों पे फोकस करेंगे। पहला हो गया आपका निफ्टी और जो दूसरा है, ठीक है, वो अपना है सेंसेक्स, क्योंकि ये जो है सबसे ज़्यादा फॉल हुए हैं और इसके अंदर ही हमको बहुत अच्छी मूवमेंट देखने को मिल सकती है। अब हम लोग आते हैं निफ्टी पे। निफ्टी के इंपॉर्टेंट लेवल्स से पहले आप लोग मूवमेंट समझो। MARKET का नेचर क्या है, आप यहाँ पे देखो, अभी ये 5 मिनट का कैंडल है, अगर हम इसको एक दिन का करते हैं तो आपको साफ साफ मूवमेंट दिखेगा। देखो एक दिन का करते हैं, MARKET प्रॉपर टॉप हाई पे था, वो कंटिन्यूसली ब्रेकआउट देने के वेट कर रहा था, कैसे भी करके उसको मूवमेंट मिले। तो इस एरिया से इसने, अ, मूवमेंट देना स्टार्ट हुआ। अब देखो थोड़ा सा फॉल हुआ, अब देखो धीरे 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 करके इस लेवल को अगर जब तक कोई पॉजिटिव न्यूज़, कोई पॉजिटिव हमको इसके ऊपर, हमको इसके ऊपर कोई मूवमेंट देखने को नहीं मिलने वाला, ठीक है। हमको फोकस इस चीज़ पे करना पड़ेगा कि किसी भी पॉइंट को आप लोग, अ, बाइंग मोमेंटम मत समझो या फिर आप डाउन साइड मोमेंटम मत समझो। करेंटली MARKET में कुछ भी हो सकता है, किसी भी चीज़ पे, अ, रिलाई मत हो जाना, किसी भी न्यूज़ पे रिलाई मत हो जाना। नीचे भी आ सकता है MARKET, ऊपर भी जा सकता है MARKET. यही जो है, अ, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ समझने के लिए। अगर आप लोग निफ्टी में Trade कर रहे हो तो निफ्टी में Trade करते हुए कुछ चीज़ें ध्यान में रखना। हम लोग वापस से 5 मिनट का चार्ट देखते हैं, ठीक है, आपको और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। निफ्टी में आपको डाउन जाना है या फिर, अ, बुलिश मोमेंटम कैप्चर करना है, बाई करना है या सेल करना है, उससे पहले आप लोग फोकस करो कि करंट में MARKET का ट्रेंड क्या चल रहा है। MARKET का ट्रेंड कंप्लीटली नेगेटिव चल रहा है, कोई भी आसार नहीं नज़र आ रहे हैं MARKET के ऊपर जाने के। वो तभी हो सकता है जब MARKET एटलीस्ट इधर का जो, अ, मूवमेंट है इसको ब्रेक करेगा, ठीक है। अगर, अ, सेंसेक्स की, अ, निफ्टी की बात करोगे तो निफ्टी में जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, पहले मैं अपसाइड का बताता हूँ। अपसाइड का क्लियर शॉट है, अगर 25,480 के ऊपर सस्टेन करता है, जाता नहीं है। सस्टेन मतलब समझ रहे हो, सस्टेन मतलब जाए थोड़ा सा, जैसे मान लो ये पच्चीस हज़ार का लेवल है, ये कैंडल पच्चीस हज़ार का लेवल है, तो यहाँ तक जाए ऐसे और थोड़ा सा ऐसे करके वेट करे ताकि यहाँ पे ना बायर्स जो है थोड़ा रेडी हो जाए बाइंग करने के लिए। जब ये चीज़ हो जाएगी तब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे अपसाइड मोमेंटम के लिए। इस लेवल के ऊपर जाना बहुत ज़रूरी है, अराउंड 500 पॉइंट का मूवमेंट होगा तब जा कर के हमको ये वाला लेवल मिलेगा, ठीक है। डाउन साइड के लिए सिंपल बताता हूँ, मार्केट को एटलीस्ट इस एरिया में खुलना पड़ेगा 25,160, ठीक है, इस एरिया में खुलना पड़ेगा या फिर इस एरिया में खुलना पड़ेगा। जैसे ही यहाँ पे खुलता है तो आपको फोकस क्या करना है कि ये जो लेवल है 25,960 या फिर 25,000, इसके नीचे हम लोग वापस से डाउन साइड का रैली जो है कैप्चर कर सकते हैं। और कहाँ तक कैप्चर कर सकते हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ज़्यादा कोई बड़ी मूवमेंट एक्सपेक्ट मत करना क्योंकि ऑलरेडी 2-3 दिनों में मार्केट बहुत बड़ा मूव दे चुका है। जिस एरिया में मार्केट करेंटली है देखो उसी एरिया में उठा था पहले, ठीक है, वो रैली अपसाइड दे रहा था, तो मे बी यहाँ से कुछ लोग ऐसे करके बाइंग अपॉर्चुनिटी भी बना सकते हैं। लेकिन सबसे अच्छा ऑप्शन ये है कि थोड़ा सा डाउन जाओ, दो सौ पॉइंट का और मूवमेंट लेके चलो, पच्चीस हज़ार, चौबीस आठ सौ या फिर चौबीस छः सौ इतने तक आओ। जब यहाँ तक आ जाए धीरे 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 करके प्राइस एक्शन बनाए और यहाँ से एक ब्रेकआउट देता है एक कुछ दिनों में इस हफ्ते के एंड में, तब हम लोग अपसाइड के लिए ट्राई करेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को नोट कर लो और ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ। तो ये मार्केट के बीच में जो लेवल चेंज होते हैं वो मैं अपने TELEGRAM CHANNEL पे डाल देता हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है सबसे ऊपर वाली, उस पर क्लिक करना, TELEGRAM आप लोग ज्वाइन कर लोगे, ठीक है। फॉरेक्स का अलग है और इंडियन मार्केट का अलग है, ओके। अब हम लोग फोकस करते हैं, मैं आपको जो लेवल बता रहा था अपसाइड के लिए 25,480, ठीक है, सस्टेन करना इंपॉर्टेंट है। नंबर टू पे डाउन साइड मोमेंटम के लिए हम लोग को आ, पहला तो फ्लैट ओपनिंग, ठीक है, और उसके बाद जो लेवल ब्रेक करेगा वो है अराउंड आपको मैंने बता दिया 25,000 के नीचे, ठीक है, निफ्टी का। ये हो गया निफ्टी का। अब हम लोग चलते हैं सीधे सेंसेक्स की तरफ और उस पर भी ध्यान देते हैं। बैंक निफ्टी वगैरह भी मैं बताऊंगा, बट थोड़ा सा आ, मैं खुद भी चेक कर लूँ कि क्या चेंजेस मतलब कर रही है गवर्नमेंट करेंटली, ठीक है, तो उसके बाद हम बताते हैं, ठीक है। सेंसेक्स पे हम लोग चलते हैं तो आप समझना, सेंसेक्स जो है यार करेंटली जो है आप लोग समझो इस ये ना बहुत ज़्यादा पुराना इंडेक्स है। इसके अंदर जो हम लोग को मूवमेंट मिलेगी ना वो बहुत ज़्यादा स्टॉक से कनेक्टेड, बहुत ज़्यादा न्यूज़ से कनेक्टेड, बड़े-बड़े दिग्गज लोग जो कहते हैं उसके बेस पे मिलती है, ठीक है। ऐसा दावा करना है कि आ, अभी एक रिसेंटली न्यूज़ आई थी, आप लोग अगर मेरा रिसेंट रील देखे होगे, उसमें आ, किसी ने कहा है कि 1 लाख जो है निफ्टी सेंसेक्स टच कर सकता है इस ईयर के एंड तक, ठीक है। तो हमेशा याद रखना कोई भी बड़ी मूवमेंट से पहले मार्केट थोड़ा सा फॉल होता है, नहीं तो वेट करता है और अच्छे मूवमेंट देने के लिए, ठीक है। अब सेंसेक्स के लिए मंडे को क्या प्लान कर सकते हैं, जिस तरीके से निफ्टी परफॉर्म किया है उसी तरीके से सेंसेक्स परफॉर्म किया है, उतना ही मूवमेंट, उतना ही ज़्यादा फॉल, उतना ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी, सब कुछ हमको इसके अंदर देखने को मिला है। तो यहाँ पे हम लोग फोकस करो। ओपनिंग लेवल बता देता हूँ, ओपनिंग लेवल है अगर यहाँ पे MARKET देखो इस एरिया में खुलता है, एक दो, ये दो लेवल है। यहाँ पे अगर MARKET खुलता है और थोड़ा सा डाउन साइड का ऐसे करके प्राइस एक्शन बनाता है, तो जैसे ही अपना लो ब्रेक करेगा जो कि है 81,500, हमको नीचे के टारगेट मिलना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। अगर अपसाइड आप देखना कि अपसाइड जा सकते हो तो ये जो ऊपर का लेवल है जिसको पहुंचने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, आ, इस पे हमको वेट करना पड़ेगा, ठीक है। अराउंड 82,500 भी एक अच्छा लेवल है और ये बाकी ऊपर का तो टॉप पे जाएगा, तो 82,500 अपसाइड के लिए और 81,500 जो है डाउन साइड के लिए है सेंसेक्स के लिए, ठीक है। बस एक चीज़ का ध्यान रखना, प्राइस एक्शन बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर MARKET ऐसे ऊपर जाएगा तो ऐसे ही नीचे आ जाएगा। आपको मैं रीज़न पहले ही बता चुका हूँ, वापस बता रहा हूँ। कोई चीज़ आप 100 रुपये पे परचेज़ किए थे, आपको लगा था 200 जाएगी, बट वो चली गई 400, तो आप तुरंत बेच दोगे और आपके जैसे ही बाकी लोग सोचते हैं वो भी बेच देंगे, इसलिए MARKET तुरंत आ जाएगा, ठीक है। अगर कोई चीज़ ऊपर जाती है, थोड़ा सा प्राइस एक्शन बनाती है, फिर ऊपर जाती है, प्राइस एक्शन बनाती है, फिर ऊपर जाती है, तो ये एक हेल्दी MARKET कहलाता है, ठीक है। इस चीज़ पर आप लोग को ध्यान देना है। अगर डायरेक्टली जा रहा है तो यार थोड़ा सा रिस्की हो जाता है, ओके। अब हम लोग, अ, सेंसेक्स के भी लेवल समझ गए और यहाँ पे डाउन साइड के भी लेवल समझ गए। MARKET का अपडेट जो है MARKET के बीच में ही मैं दूंगा TELEGRAM CHANNEL के अंदर। एक पॉइंट और बस मैं क्लियर कर दे रहा हूँ। करेंटली एक अपना, अ, जो, अ, फाइनेंशियल सेक्टर है, ठीक है, उसके बेस पे एक आध जो स्टॉक्स हैं वो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। अगर आप लोग स्टॉक्स देखना चाहोगे तो स्टॉक्स जो है, अ, उसको भी आप देख लेना, बस देख लेना। आ, फाइनेंस वाले सेक्टर्स में चल जाना, यहाँ पे एक अच्छी मूवमेंट मिल रही है जब से आईपीओ आया है। मैं थोड़ा सा नाम भूल रहा हूँ कौन सी कंपनी थी, उसका जो आईपीओ आया है उसकी वजह से इस वाले, अ, सेक्टर में काफ़ी अच्छा मूवमेंट है, ठीक है। तो लेवल्स मैंने बता दिए, मैं एनालिसिस की वीडियो डेली डालूंगा और सुबह, अ, सॉरी शाम को चार से साढ़े चार से पाँच के बीच आपको मिल जाएगी, ठीक है। सैटरडे को मे भी थोड़ा डिले हो सकता है या फिर फ्राइडे को। आप लोग ऐसी वीडियोस देखनी है तो सब्सक्राइब कर लो चैनल यार। हम लोग धीरे धीरे अब ग्रोथ करते हैं, मैं थोड़ा सा कंटिन्यू नहीं हो पाता हूँ, आ, मैं ट्राई कर रहा हूँ कंटिन्यू होने का। अब अपन रेगुलर रहेंगे और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, आप लोग की हेल्प से मैंने 100 के सब्सक्राइबर्स गेन किए। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.